Hello everyone, welcome to my new video. मैं हूं कविता एंड आप देख रहे हो मेरी चैनल UK Delight. दोस्तों, क्या आप जानते हैं Android और iPhone में क्या अंतर है? दोनों स्मार्टफोन एक दूसरे से कितने अलग-अलग है? अगर आप ये नहीं जानते तो आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगी कि iPhone और Android फ़ोन में क्या डिफरेंसेस है। वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, लेकिन आप लोग वीडियो को अंत तक देखिए, तभी आप लोगों को पता चलेगा कि इन दोनों में डिफरेंस क्या है। तो आप लोग वीडियो को अंत तक देखिए। दोस्तों, जब भी हम किसी सामान को खरीदते हैं तो उसकी तुलना हम दूसरे सामान से ज़रूर करते हैं, राइट? ताकि जो सामान हम खरीद रहे हैं वो हमें कम कीमत के साथ अच्छी क्वालिटी में मिले। और उसी तरह मोबाइल खरीदते समय भी हम अलग-अलग मोबाइल को चेक करते हैं जो हमारे बजट में रहता है और जिसमें हमें ज़्यादा फीचर मिलते हैं, हम उसी स्मार्टफोन को खरीदते हैं, राइट? तो हर साल हज़ारों मोबाइल फ़ोन लॉन्च होते हैं जिसमें एक से बढ़कर एक फीचर मिलते हैं और जिनमें हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि कौन सा स्मार्टफोन हमारे लिए बेस्ट होगा। ठीक उसी तरह लोग Android और iPhone को लेकर काफ़ी कंफ्यूज रहते हैं और ये भी जानना चाहते हैं कि आखिर दोनों में अंतर है क्या। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि दोनों में बहुत सारे अंतर है, लेकिन एक चीज़ है जो दोनों की एक कॉमन है और वो है कि दोनों अमेरिकी कंपनी का प्रोडक्ट है और दोनों कंपनी वर्ल्ड फेमस Android जहां गूगल का प्रोडक्ट है, वहीं iPhone एप्पल कंपनी का प्रोडक्ट है। Android स्मार्टफोन आपको बहुत सारे कंपनी के मिल जाएंगे, जबकि iPhone सिर्फ एप्पल कंपनी में ही बनती है। सो, अब बात करते हैं इन दोनों में डिफरेंसेस क्या है। दोस्तों, अब बात करते हैं इन दोनों में डिफरेंसेस क्या है। मैं आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में 20 ऐसे डिफरेंसेस बताऊंगी जो कि आप लोग पहले कभी नहीं सुने होंगे। अगर आप चाह रहे हैं कोई स्मार्टफोन लेने की सोच रहे हैं तो आपको यहाँ इसके बारे में काफ़ी नॉलेज भी मिलेगी, जिसके बाद आपके लिए सबसे अच्छा स्मार्टफोन चुनने के लिए आसानी भी होगी। वैसे Android और iPhone दोनों स्मार्टफोन है, लेकिन इनमें कुछ डिफरेंसेस भी है जो इन्हें अलग बताता है, क्योंकि आगे मैं आप लोगों को बताऊंगी ऐसे 20 डिफरेंसेस। तो बात करते हैं पहला डिफरेंस के बारे में। दोस्तों, Android फ़ोन गूगल के ऑपरेटिंग सिस्टम Android पर चलते हैं, जबकि iPhone एप्पल कंपनी के iOS ऑपरेटिंग सिस्टम पर चलते हैं। मतलब दोनों का ऑपरेटिंग सिस्टम अलग-अलग है।
डिफरेंस
नंबर टू, iPhone में आपको ओवर हीटिंग और हैंगिंग की प्रॉब्लम्स देखने को नहीं मिलती है, जबकि Android फ़ोन में ओवर हीटिंग और हैंगिंग की प्रॉब्लम्स रहती है। आप लोग अगर Android फ़ोन यूज़ कर रहे हैं तो आपको इसके बारे में काफ़ी नॉलेज होगी कितना हमारा Android फ़ोन जल्दी ही ओवरहीट हो जाता है। अब बात करते हैं डिफरेंस नंबर थ्री के बारे में, Android फ़ोन को दुनिया में बहुत सारे कंपनी बनाती है, जबकि दूसरी तरफ़ iPhone को सिर्फ़ अमेरिकी कंपनी एप्पल ही बनाती है। Difference number four, Apple company iPhone को हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर खुद बनाकर iPhone में लगाती है, जबकि Android फ़ोन में लगने वाले सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर अलग-अलग कंपनी द्वारा बनाए जाते हैं। डिफरेंस नंबर फाइव, Android के लेटेस्ट ऑपरेटिंग सिस्टम पुराने Android फ़ोन पर काम नहीं करते हैं, जबकि iPhone के लेटेस्ट ऑपरेटिंग सिस्टम पुराने iPhone में भी काम करते हैं। डिफरेंस नंबर सिक्स, अगर आपके iPhone में कुछ खराबी हो जाती है तो आप नज़दीकी एप्पल स्टोर में अपने iPhone को लेकर ठीक कर सकते हैं, जबकि Android में आपको उसी कंपनी के स्टोर के पास जाना पड़ेगा जिस कंपनी का आपका Android फ़ोन है। डिफरेंस नंबर सेवन, iPhone अपने बेहतरीन कैमरे कैमरा क्वालिटी के लिए भी जाना जाता है। इसके कैमरा डीएसएलआर को भी मात दे देते हैं, जबकि Android मोबाइल में आपको कैमरा क्वालिटी iPhone की तुलना में एवरेज ही मिलती है। Difference number eight, Apple company अपने iPhone मोबाइल यूज़र के लिए समय-समय पर अपडेट का ऑप्शन देती है, जबकि दूसरी तरफ Android में बहुत ही कम ही ऐसी कंपनियां हैं जो अपडेट का ऑप्शन देती है। डिफरेंस नंबर नाइन, iPhone का ऑपरेटिंग सिस्टम का Android के ऑपरेटिंग सिस्टम से काफ़ी अच्छा है, क्योंकि Android में ऐप अपडेट करने में काफ़ी समय लगता है, जबकि iPhone में ऐप अपडेट करने में ऐसे कोई भी दिक्कत नहीं होती है। डिफरेंस नंबर टेन, अगर आपके पास iPhone है तो आपको प्रीमियम फील आती है, इससे आपको स्टेटस का पता चलता है, जबकि Android में ऐसा कुछ भी फील नहीं होता है। Android phone iPhone की तुलना में बहुत सस्ते होते हैं, जबकि iPhone की कीमत काफ़ी ज़्यादा होती है। इस वजह से ज़्यादातर लोग Android मोबाइल लेना पसंद करते हैं। Difference number twelve, Android phone को आप अपनी तरह से कस्टमाइज़ कर सकते हैं, जैसे कि होम पेज को चेंज करना, आइकन चेंज करना और लॉक स्क्रीन चेंज करना आदि, जबकि iPhone में आप अपने तरह से चेंज नहीं कर सकते। डिफरेंस नंबर थर्टीन, iPhone को रूट करना काफ़ी मुश्किल होता है, ये आप आसानी से रूट नहीं होता है, जबकि Android फ़ोन को आप आसानी से रूट कर सकते हैं और रूट करने के बाद मोबाइल को आप अपने तरह से कस्टमाइज़ भी कर सकते हैं। डिफरेंस नंबर फोर्टीन, अगर दुनिया में मोबाइल की संख्या को देखें तो Android पहले स्थान पर आता है, क्योंकि Android फ़ोन को बहुत सारे कंपनियां बनाती है, जबकि iPhone को सिर्फ और सिर्फ एप्पल कंपनी बनाती है। इस वजह से iPhone की संख्या Android की तुलना में बहुत ही कम है। डिफरेंस नंबर फिफ्टीन, iPhone में आप कुछ ही ऐप्स और गेम्स को इंस्टॉल कर सकते हैं, जबकि Android फ़ोन में आप लगभग 20 लाख ऐप्स और गेम्स को इंस्टॉल कर सकते हैं अगर आपके फ़ोन में स्टोरेज अवेलेबल है तो, राइट। एंड अब बात करते हैं डिफरेंस नंबर 16 के बारे में। Android के ऐप स्टोर में आप ऐप्स और गेम्स की संख्या iPhone के ऐप स्टोर से काफ़ी ज़्यादा है। Android में आपको हर तरह की ऐप्स और गेम्स फ्री में मिल जाएंगे, जबकि iPhone में आपको कुछ ऐप्स और गेम्स के लिए रुपए देने पड़ते हैं। डिफरेंस नंबर 17, आज के समय में Android में लॉन्ग बैटरी बैकअप वाले स्मार्टफोन बनाने पर जोर दिया जा रहा है और इसमें कई ऐसे कंपनियां हैं जो अपने ज़्यादा बैटरी चलने वाले मोबाइल फ़ोन लॉन्च कर भी दिए हैं। इस तरह Android में आपको लॉन्ग बैटरी बैकअप का ऑप्शन मिल जाता है, जबकि iPhone में आपको अपने मोबाइल को दिन में एक बार ज़रूर चार्ज करना होगा। iPhone में लॉन्ग बैटरी बैकअप का ऑप्शन नहीं मिलता है। डिफरेंस नंबर 18, iPhone को सिर्फ एप्पल कंपनी बनाती है, इसलिए इसके नए मॉडल लॉन्च होने में काफ़ी समय लग जाता है, जबकि Android को बहुत सारे कंपनी बनाती है और लगभग हर महीने Android का नया-नया मॉडल और न्यू फीचर के साथ लॉन्च होता रहता है। डिफरेंस नंबर 19, मल्टीटास्किंग के मामले में Android काफ़ी आगे है। जैसे Android में आप गाना सुन सकते हैं और साथ ही साथ इंटरनेट पर ब्राउजिंग भी कर सकते हैं। मतलब Android में एक समय में आप बहुत सारे काम कर सकते हैं, जबकि iPhone में मल्टीटास्किंग का ऑप्शन नहीं मिलता है। और इस फ़ोन में आप एक समय में बस एक ही काम कर सकते हैं, आप इसमें मल्टीटास्किंग काम नहीं कर सकते हैं। डिफरेंस नंबर 20, दोनों iPhone और स्मार्टफोन की डिज़ाइन की बात करें तो iPhone के सभी मॉडल एक जैसे ही है, तो मॉडल को देखकर पता नहीं चलता है, जबकि स्मार्टफोन को आप देखकर अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये कौन सा मॉडल है। सो दोस्तों, आप लोग जान गए होंगे कि Android और iPhone में क्या डिफरेंसेस हैं। यहाँ मैंने आपको ऐसे 20 डिफरेंसेस के बारे में बताया और जिन्हें जानने के बाद आपको iPhone और Android में अंतर को समझ में आ गया होगा। सो, वैसे देखा जाए तो अमीर लोग की पहली पसंद होती है iPhone, क्योंकि इसमें उन लोगों की स्टेटस का पता चलता है, जबकि आम लोगों की पहली पसंद होती है Android, जिसमें कम कीमत में आपको बहुत कुछ मिल जाता है। अगर आपको ये जानकारी पसंद आती है तो आप लोग इस वीडियो को ज़रूर ज़रूर अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए, ताकि उन लोगों को भी Android और iPhone के डिफरेंसेस के बारे में पता चले। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें और वीडियो मेरे मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सो मिलते हैं ऐसे और एक इंटरेस्टिंग एंड जानकारी वीडियो के साथ, तब तक धन्यवाद। Thank you for watching.